दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. आज हम चारा बनाएंगे स्नैक हेड फिश का, वो भी बिना केचुआ के। यानी स्नैक हेड मछली का जो शिकार होता है, बहुत से लोग उसको केचुआ इस्तेमाल करते हैं शिकार के लिए, लेकिन आज हम आटा से बनाएंगे। जो गरई मछली होती है उसको आटा से हम चारा बनाएंगे। किस तरीका से बनाएंगे वही आपको देखना है दोस्तों। प्लीज़ इस वीडियो को आखिर तक देखिए। अगर और अगर आपको शिकार करने के बाद कामयाबी होता है तो प्लीज़ दोस्तों इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं। तो उसके लिए हम क्या लेंगे, आधा कप आटा लेंगे, आधा कप आटा लेंगे। देखिए एक कप आटा था, हमने आधा कप आटा लिया। इसमें हम दो मीडियम साइज की पोठिया मछली लेंगे। तो पोठिया मछली मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसके लिए देखिए पोठिया मछली है, हम इसको क्या करेंगे, पहले पीसेंगे, मतलब इसको बारीक करेंगे हम। आप चाहे तो ग्राइंडर में पीस सकते हैं या पत्थर के ऊपर रख करके पीस सकते हैं, जिस तरीका से आपको आसान लगे उस तरीका से इसको पीसेंगे। देखिए इसको पीसने के बाद ये काला हो जाएगा, थोड़ा ब्लैक हो जाएगा। तो इसको हम, हम इसके लिए दो पोठिया मछली लेंगे। तो देखिए दोस्तों, मैं पोठिया मछली को यहाँ पे रख दिया हूँ। अब मैं इसको पीसूंगा। देखिए ये सील बट्टा से हम इसको पीसेंगे पहले। और आप वीडियो में देख सकते हैं किस तरह से ब्लैक हो गया है ये। देखिए दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, इसमें पोठिया मछली हम मिक्स करेंगे, इसमें मिलाएंगे। दिखाता हूं मैं आपको। देखिए ये पीस चुका हूं। पीसने के बाद से पोठिया मछली मैं यहाँ पर ला दिया हूं। और हम क्या करेंगे, इसको इसके अंदर मिलाएंगे। पीसने के बाद थोड़ा ब्लैक हो जाता है, इसके अंदर हम मिलाएंगे। मिलाने के बाद से देखिए पूरा अच्छा तरीका से इसको सूखा हुआ हम मिक्स करेंगे। दोस्तों थोड़ा बनाने में अजीब लगेगा, लेकिन इस चारा को आप इस्तेमाल कीजिए दोस्तों, आप याद रखेंगे। देखिए इस चारा से आप Dhaan Ke khet में machhli Ka shikar कर सकते हैं। जब भी आप इसको पीसिए तो ग्राइंड कर लीजिए, या सील बट्टा के ऊपर या पत्थर के ऊपर पीसिए, तो मतलब बिल्कुल एकदम जो है बारीक पीसिए ताकि आपको शिकार करने में परेशानी नहीं हो। तो स्नैक हेड मछली जो है इसका चारा जो है बहुत पसंद करती है और बहुत जल्दी जल्दी इसका शिकार में आती है। दोस्तों अगर एक चीज़ ख्याल कीजिएगा, अगर आप आज चारा बना रहे हैं और कल आप इससे शिकार करेंगे, यानी थोड़ा सड़ जाएगा, यानी आज चारा बना दिए, बना करके रात को छोड़ दीजिए प्लास्टिक में बंद करके, खुला मत छोड़िएगा, प्लास्टिक में बांध के छोड़िएगा, और इसको कल शिकार कीजिए तो इसका रिजल्ट और भी बेहतर होगा।
जब भी आप, मैं हुक में लगा के दिखाऊंगा गरई मछली को शिकार करने के लिए आप किस तरह से इसको हुक में लगाएंगे। ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप रात को इससे शिकार करना चाहते हैं तो आपका चारा जो है बिल्कुल हार्ड होना चाहिए। अगर दिन को शिकार करना चाहते हैं तो नरम रहेगा, थोड़ा चलेगा। अगर धान के खेत में शिकार करना चाहते हैं तो आपका चारा हार्ड होना चाहिए, क्योंकि धान के पेड़ में चारा ऐसे डालकर बार बार आप अप डाउन नीचे ऊपर ऐसे धागा करेंगे तो आपका चारा लूज होकर के निकल जाएगा। इसके लिए आप धान के खेत में शिकार करें तो इस चारा को हार्ड रखें। देखिए मैं थोड़ा इसमें पानी डालकर गूंथता हूँ। आप हिसाब से पानी डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिएगा, नहीं तो चारा आपका लूज हो जाएगा तो परेशानी होगा शिकार करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से मैं इसको गूंथ देता हूँ। आप जब भी चारा बनाइएगा तो दो चीज़ बनाइएगा। अगर आप चार पांच हुक एक साथ ले जा कर के शिकार करना चाहते हैं और पानी साफ है तो आपको चराई बनाना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पर चराई अगर बनाएंगे तो कम समय में ज़्यादा गरई मछली या स्नैक हेड मछली जो है उसका आप शिकार कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये चराई है, ये जो भुरभुरा किस्म का है ये चराई है, और आप इसको पानी में पहले फेंक दीजिए, फिर इससे आप शिकार कीजिए। तो शिकार करने का टाइम में आप जब भी शिकार कीजिएगा तो कैसे इसको हुक पर लगाइएगा वो बहुत ज़रूरी है। जब भी आप आटा को गूंधिए तो अच्छा से गूंध लीजिए, बिल्कुल आपका आटा मिल जाना चाहिए अच्छा से। और इसको जो आप शिकार करेंगे तो किस तरह से करेंगे मैं हुक के ऊपर लगा के दिखाता हूँ। देखिए एक छोटा सा टुकड़ा लेंगे, जितना बड़ा हुक है आप चाहे तो बड़ा हुक, अगर बड़ी स्नैक हेड है जो एक किलो आधा किलो की बड़ी बड़ी, जिसको हम लोग सौरा मछली बोलते हैं या बहुत से जगह उसको भोड़ा मछली बोलते हैं लोग, तो उस तरह की अगर बड़ी मछली है तो आप बड़ा चारा इस्तेमाल करेंगे, छोटी मछली है तो आप छोटी मतलब छोटा चारा इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए जब भी आप शिकार करने के लिए जाएंगे तो देखिए एक तरफ इस चारा को देखिए, एक तरफ पतला है और दूसरा तरफ मोटा है। तो पतला वाला जो हिस्सा है ना, ये पतला वाला इधर आप हुक डालेंगे ऐसे। देखिए ये वीडियो में आपको दिखाई दे रहा होगा, नहीं तो मैं थोड़ा जूम करता हूँ, इसको जूम करके आपको दिखाता हूँ। देखिए तो जो पतला वाला हिस्सा है उधर से आप ऐसे हुक में डालेंगे, डालने के बाद से इसको थोड़ा सा आगे से चिपटा कर देंगे। देखिए मैं हुक में लगाने के बाद से दिखा रहा हूँ, आगे से थोड़ा चिपटा होना चाहिए, ध्यान रहे। देखिए इस तरह से चिपटा होगा ना तो मछली जो है इधर से पकड़ती है, ऐसे ऐसे पकड़ेगी आपका चारा। तो इधर चिपटा होगा उसको पकड़ने के लिए दबाएगी जोर से, तभी आपका स्नैक हेड मछली जो है उसका शिकार होगा। तो इसका ख्याल कीजिएगा, आगे जहाँ नोक निकला है इधर थोड़ा सा चिपटा कर दीजिए और इधर का हिस्सा गोल होना चाहिए, पीछे का हिस्सा। देखिए इस तरह से आप इसको शिकार कीजिए। अगर साफ पानी है उधर आप शिकार करने जा रहे हैं तो आपको चराई डालना जरूरी होगा। अगर थोड़ा धान के खेत में आप शिकार करने जा रहे हैं तो चारा आपका हार्ड होना चाहिए। हार्ड होने के अलावा आपको बार बार पानी में ऐसे डाल डाल करके शिकार करना चाहिए। दोस्तों आप इस चारा को इस्तेमाल कीजिए, बहुत बढ़िया इसका रिजल्ट है दोस्तों। हम लोग इससे शिकार करते हैं और आप भी शिकार कीजिए। और दोस्तों एक चीज़ और है, अगर शिकार करने के बाद आपको कामयाबी मिलता है तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को शेयर तो ज़रूर कर दीजिएगा और अच्छा लगेगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। लेकिन पहले शिकार कीजिए, अगर कामयाबी मिलता है तो दोस्तों ज़रूर आपको कामयाबी मिलेगा। और बहुत अच्छा चारा है दोस्तों, आप इसको इस्तेमाल कीजिए। इस्तेमाल करने के बाद अपने दोस्तों को भी बताइएगा। ओके दोस्तों, Sundar Bihar देखने के लिए शुक्रिया, thank you, धन्यवाद।